हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास आनंद आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने स्टडी चैनल Lakshya Academy पर। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं किस तरह से गवर्नमेंट कंपनी में ऑडिटर को अपॉइंट किया जाता है। ऑडिटर अपॉइंट गवर्नमेंट कंपनी और नॉन गवर्नमेंट कंपनी। तो आज की इस वीडियो में गवर्नमेंट कंपनी डिस्कस करेंगे। गवर्नमेंट कंपनी में अपॉइंट करने के लिए जो पहला ऑडिटर है उसे अपॉइंट करने के लिए सेक्शन 139 सब सेक्शन 7 का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि CAG within a date of registration 60 दिनों के अंदर में अपॉइंट करना होता है। गलती से अगर वो मिस कर जाती है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नेक्स्ट 30 दिनों के अंदर में अपॉइंट करेंगे। सपोज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी मिस कर जाते हैं तो जो मेंबर्स होते हैं जो कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग के द्वारा नेक्स्ट 60 डे में अपॉइंट करेंगे। नेक्स्ट हमारा जो सब्सिक्वेंट ऑडिटर होंगे जो कि सेक्शन 139 सबसेक्शन 5 के तहत में आता है, जब उन्हें अपॉइंट करने की बात आती है तो उसके लिए भी कैग को 180 दिन का टाइम मिलता है कमेंसमेंट ऑफ द ईयर में, ठीक है। और अगर किसी भी रीजन से अगर वैकेंसीज हो जाती है, बीच में एक पर्टिकुलर ऑडिट चल रहा है और उसमें सपोज वैकेंसीज हो गई हैं, खाली वैकेंसीज हैं, तो सेक्शन 139 सब सेक्शन 8 के तहत में कैग के पास अथॉरिटी होती है within a 30 day appoint करने के लिए। इन केस अगर वो मिस कर जाते हैं तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास टाइम होता है 30 दिनों के अंदर में ऑडिटर को अपॉइंट करने का। तो ये है हमारा गवर्नमेंट कंपनी में एक ऑडिटर को अपॉइंट करने का प्रोसीजर्स विथ सेक्शन। तो उम्मीद करते हैं ये चीजें क्लियर हुई होंगी। ये है हमारा short वीडियो जो एक हमने एक नई सीरीज स्टार्ट किया है। कल हम लोग डिस्कस करेंगे इस पर नॉन गवर्नमेंट कंपनी में अपॉइंट करने के लिए ऑडिटर को क्या डिस्कस होता है, किस तरह से प्रोसीजर्स होता है, और ये कैसा लगा कमेंट करके मुझे बताओ। साथ ही साथ में आपको कौन सी टॉपिक पे इस तरह के short वीडियो देखनी है, ताकि सीधी बात में चीजें क्लियरिटी होनी चाहिए, छोटे टाइम पे सब कुछ क्लियर आ जाए, ठीक है। तो ज्यादा जिस पे कमेंट होगा हम लोग उसी टॉपिक पर नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए आप सभी लोगों को राधे राधे।